नमस्कार, आप सभी का बहुत स्वागत है हमारी खास पेशकश लगातार आप देख रहे हैं। देश आज अपना 75वां गणतंत्र दिवस मना रहा है। राष्ट्रपति droupadi murmu ध्वजारोहण करेंगी और कर्तव्य पथ पर परेड की सलामी लेंगी। गणतंत्र दिवस कार्यक्रम में फ्रांस के राष्ट्रपति इमैनुअल मैक्रों चीफ गेस्ट के तौर पर मौजूद रहने वाले हैं। भारत की तीनों सेनाएं अपने शौर्य और पराक्रम का प्रदर्शन करेंगी और दुनिया भारत की ताकत को देखेगी। थोड़ी ही देर में pm modi national war memorial पर पहुंचेंगे। शहीदों के सम्मान में 2 मिनट का मौन रखने के बाद pm modi कर्तव्य पथ पर पहुंचेंगे। करीब 10:30 बजे राष्ट्रपति के साथ मुख्य अतिथि आएंगे। उन्हें 21 तोपों की सलामी दी जाएगी और इसके बाद 10:30 बजे तिरंगा फहराया जाएगा और राष्ट्रगान होगा। 4 हेलीकॉप्टरों से पुष्प वर्षा होगी और फिर शंखनाद और ढोल नगाड़ों के साथ कर्तव्य पथ परेड की शुरुआत होगी। ये परेड लगभग 90 मिनट तक चलेगी। गणतंत्र दिवस समारोह को लेकर सुरक्षा के पुख्ता इंतजाम किए गए हैं। चप्पे-चप्पे पर सुरक्षा बलों को तैनात किया गया है। तो कर्तव्य पथ पर आज भारत की ताकत एक बार फिर से देखने को मिलेगी, भारत की शक्ति एक बार फिर से देखने को मिलेगी। भारत की तीनों सेनाएं शौर्य और पराक्रम का प्रदर्शन करेगी और हर 26 जनवरी को हर बार गणतंत्र दिवस के मौके पर भारत की तरफ से, भारत की तीनों सेनाओं की ओर से शक्ति प्रदर्शन किया जाता है और यही एक बार फिर से आज देखने को मिलेगा, क्योंकि पूरी दुनिया भारत की ताकत, भारतीय सेना की ताकत एक बार फिर से देखेगी। रिटायर्ड कर्नल अनिल धुन जी हमारे साथ जुड़े हुए हैं, रक्षा विशेषज्ञ, लगातार चर्चा उनसे हम कर रहे हैं। दिल्ली से सुशील भी हमारे सहयोगी हमारे साथ जुड़ गए हैं। पहले सुशील से अपडेट ले लेते हैं, उसके बाद हम अनिल जी का भी रुख करेंगे। सुशील, अभी चूंकि कार्यक्रम पूरे तरीके से हम कह सकते हैं कि मिनट टू मिनट चल रहा है, पंक्चुअलिटी बहुत ज्यादा होती है इस कार्यक्रम में, अभी कर्तव्य पथ पर कितनी देर में प्रधानमंत्री पहुंचने वाले हैं? दस बजकर पांच मिनट का वक्त था, अभी क्या जानकारी मिल रही है?
आज देखिए, साफ तौर से एक प्रोटोकॉल होता है इस पूरे मामले में। प्रधानमंत्री कब कर्तव्य पथ पर आएंगे, कब चीफ गेस्ट आएंगे, कब राष्ट्रपति को उनको रिसीव करना है और जैसे प्रधानमंत्री आएंगे उनको रक्षा मंत्री को रिसीव करना है, प्रधानमंत्री के बाद वो उपराष्ट्रपति को रिसीव करेंगे। तो इस प्रोटोकॉल के तहत ये माना जाता है कि दस बज के आठ मिनट और दस मिनट में प्रधानमंत्री का आगमन कर्तव्य पथ पर होगा। लेकिन जिस तरह इस बार जो फिलहाल 75वां गणतंत्र दिवस मनाया जा रहा है, अगर उस पूरे ऊर्जा की बात करें, उस पूरे ताकत की बात करें, तो देखिए किस तरह भगवान राम का मंदिर जिस प्रकार से इस प्रकलिका यहां पर बनाई गई है, इससे भारत अपनी जो अध्यात्म प्रेम है, जो फिलहाल एक शक्ति है, एक सौम्यता है, उसको दिखाने की कोशिश कर रहा है। और इस प्रकार आज कर्तव्य पथ पर उत्तर प्रदेश की झांकी में भगवान राम, जो रामलला का दर्शन करती हुई एक प्रतिमा फिलहाल देखने को मिलेगी, जो अपने आप में लोगों के चेहरे पर मुस्कान और न केवल मुस्कान बल्कि सौम्यता और भारत की ताकत को दिखाएगा। इस बार तीनों सेनाओं की महिलाएं कहीं ना कहीं प्रतिनिधित्व करेंगी। इस बार कर्तव्य पथ पर भारत के विकसित भारत की तस्वीर, महिला सशक्तिकरण और आत्मनिर्भर भारत का एक नया रूप देखने को मिलेगा। इस बार कर्तव्य पथ पर कई राज्यों की जो संस्कृति है और वहां की जो ऊर्जा है उसको भी शामिल करेगा और भारत अपनी ताकत की गर्जना कर्तव्य पथ पर दिखाएगा, जिस पर न केवल भारत बल्कि विश्व की भी नजर होगी। जी
बिल्कुल, पूरे विश्व की, पूरी दुनिया की तमाम उन देशों की नजर आज भारत पर रहने वाली है। हमारे साथ अनिल जी भी लगातार जुड़े हुए हैं। अनिल धुन रक्षा विशेषज्ञ हैं। अनिल जी, जैसा कि हम लगातार जिक्र भी कर रहे हैं, आज का जो दिन होता है बेहद गौरवान्वित कर देने वाला पल होता है कि ये जब भारत की ताकत पूरी दुनिया देखती है, और आज भी एक बार फिर से वही झलक दिखने वाली है। अलग-अलग राज्यों की जो संस्कृति है एक पथ पर आज दिखेगी और साथ ही भारत की जो ताकत है, भारतीय सेना की जो ताकत है, वो पूरी दुनिया देखेगी। अनिल जी।
Good morning to you and good morning to all the viewers and listeners uh, through your medium. Uh, first and foremost, सबसे पहले तो मैं आप सबको गणतंत्र दिवस की बहुत बहुत शुभकामनाएं देना चाहूंगा।
जी।
आप मेरी तरफ से बहुत बहुत मुबारक हो। हमें आज के दिन उन सेनानियों को याद करना चाहिए जिन्होंने संविधान लिखा, उन सेनानियों को याद करना चाहिए जिन्होंने इसे लागू किया, और उन सेनानियों को भी नमन करना चाहिए जो संविधान की रक्षा करते हुए अपना सर्वोच्च बलिदान दे गए। I salute to them, all of them, my respects to all of them. अब हम आते हैं गणतंत्र दिवस की इस परेड के ऊपर। अगर आप देखें तो संविधान हमारा एक ऐसा डॉक्यूमेंट है जिसने हमारे पूरे समाज को एक लेवल पे रखा, एक पटल पर रखा, एक स्टेज पर रखा। इसमें कोई भी ऊंच नीच भेदभाव की गुंजाइश नहीं है। ये संविधान एक किताब नहीं बल्कि हमारे लिए एक ऐसा ग्रंथ है जिसने पहली बार हमारे भारतवर्ष के निवासियों को एक समान आंका। इससे ऊंचा कोई ग्रंथ मेरे विचार से इस देश में नहीं है और ना ही होना भी चाहिए।
हजारों सालों से आप देखते आए हैं, पहले वर्ण सिस्टम था, उसके बाद में कुछ हो गया, उसके बाद में कुछ हो गया, कोई अमीर हो गया, कोई गरीब हो गया, कोई ऊंची जात हो गई, कोई नीची जात हो गई।
Memorial.
सिर्फ सिर्फ एक document हमारा संविधान, इसने हम सबको एक पटल पर रखा, जिसके लिए हम नतमस्तक हैं इसके सामने।
There is an inter-services guard.
दूसरा, संविधान की रक्षा करने के लिए जो हमें संसाधन चाहिए वो 26 जनवरी की परेड में हमें देखने को मिलते हैं। हमारे सैन्य बल 26 जनवरी की परेड में हिस्सा लेते हैं, आर्मी, नेवी, एयरफोर्स तीनों दल उधर रहते हैं, जो संविधान की रक्षा करने के लिए तत्पर हमेशा हमेशा के लिए तैयार रहते हैं। और उसी मुताबिक जो प्रदेशों की झांकियां होती हैं वो हमारे संस्कृति को दर्शाती हैं। तो इन तीनों का समावेश एक बहुत ही अच्छा मनमोहक होता है।